कक्षा चार, सहज हिंदी व्याकरण तथा रचना। आज का हमारा विषय है Aanuchedh lekhan। Aanuchedh lekhan एक कला है। बच्चों, आज हम अनुच्छेद के अध्ययन से पूर्व यह जानेंगे कि अनुच्छेद क्या है। किसी एक भाव या विचार पर लिखा गया लेख Aanuchedh lekhan कहलाता है। अनुच्छेद कुछ वाक्यों में लिखा जाता है। इसमें निबंध की तरह अलग-अलग अनुच्छेद पैराग्राफ नहीं होते। इससे बच्चों की रचनात्मक क्रिएटिव थ्रेड क्षमता का विकास होता है। आप कह सकते हैं कि किसी भी विषय के मुख्य बिंदुओं को मिलाकर सीमित शब्दों में अपने विचार प्रकट करने को Aanuchedh lekhan कहते हैं। अनुच्छेद में छोटे-छोटे वाक्य होते हैं जो विषय आधार पर एक दूसरे से जुड़े होते हैं। Aanuchedh lekhan को अंग्रेजी में पैराग्राफ राइटिंग भी कहते हैं। अनुच्छेद लिखने के लिए ध्यान देने योग्य बातें। पहला, दिए गए विषय को अच्छी तरह विचार करें, अर्थात जो विषय दिया गया है उसे अच्छी तरह से पहले विचार करें कि आप उस विषय के बारे में क्या-क्या जानते हैं। दूसरा, भाषा सरल, स्पष्ट और शुद्ध लिखे, अर्थात आपकी भाषा इस प्रकार हो कि कोई भी आसानी से समझ और पढ़ सके तथा सबसे मुख्य की भाषा लेखन यानी व्याकरण संबंधी त्रुटियां ना हो। तीसरा, वाक्य छोटे-छोटे लिखे, क्योंकि आप अनुच्छेद लिख रहे हैं, निबंध नहीं। अनुच्छेद का नियम है कि वाक्य छोटे-छोटे हो और अर्थपूर्ण हो। चौथा, एक विचार को एक बार स्पष्ट करें, पुनरावृत्ति से बचे। पुनरावृत्ति का अर्थ होता है रिपीट करने से, यानी एक ही वाक्य को बार-बार दोहराने से बचे, उन्हें रिपीट ना करें। विचारों का आपस में तालमेल बनाए रखें। इसका अर्थ है जिस विषय विचार का लेखन हो रहा है उस विषय से हटकर दूसरे विषय का उल्लेख ना हो। यथा स्थान मुहावरों का प्रयोग करें। मुहावरों के प्रयोग से, इसका अर्थ है कि मुहावरों के प्रयोग से आपका जो लेख है और भी प्रभावशाली बन जाता है।
आज का अनुच्छेद का विषय है मेरी माँ। विषय के अनुरूप विचार करें कि आप अपनी माँ के विषय में क्या-क्या जानते हैं, उनका संबोधन किस प्रकार करते हैं, वो जितना आपकी मदद करती है आप भी उनकी कितनी मदद करते हैं, परिवार में उनके स्थान का महत्व भी आप बता सकते हैं। तो इस प्रकार ये अनुच्छेद है मेरी माँ पर। मेरी माँ का नाम अनुपमा है। यहाँ आप अपनी माता का नाम भी लिख सकते हैं। मैं उन्हें मम्मी कहकर पुकारता हूँ। वे सुबह जल्दी उठती है, हमारे लिए चाय नाश्ता बनाती है, स्कूल के लिए तैयार होने में मेरी मदद करती है। शाम को स्कूल से आकर मैं उनके साथ घूमने जाता हूँ तथा घर के कामों में उनकी मदद करता हूँ। वे मुझे बहुत प्यार करती है। मैं भी अपनी मम्मी से बहुत प्यार करता हूँ। मेरी मम्मी दुनिया की सबसे अच्छी मम्मी है। तो बच्चों, इस अनुच्छेद में आपने यह देखा और सीखा कि किस प्रकार छोटे-छोटे वाक्यों द्वारा आप अपने विचारों को बड़ी सरलता से प्रकट कर सकते हैं। आप यहाँ मुहावरे का भी प्रयोग कर सकते हैं, जैसे मैं अपनी माँ के आंखों का तारा हूँ। आंखों का तारा का अर्थ होता है बहुत प्यारा। इसी प्रकार विषय के अनुरूप आप अन्य मुहावरों का भी प्रयोग करें। आशा करती हूँ आप इस पाठ को दोहराकर अभ्यास जरूर करेंगे। धन्यवाद।